प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi बहुत ज्यादा डाउन टू अर्थ पर्सनालिटी है। ऐसा क्या हो गया कि एक दफा फिर से उनके जो चर्चे हैं सोशल मीडिया पर इसके साथ साथ पाकिस्तान में वायरल हो।
जैसे ही उन्होंने कुछ गड़बड़ देखी, वो उसको ठीक करने के लिए खुद पहुंच गए। लिहाजा पीएम Modi ने खुद से आगे आकर माइक को ऊपर किया।
ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट इस सेंस में है in in language of politics, जिसे आप कहते हैं सॉफ्ट पावर।
अभी पोलैंड गए हैं Modi ji, उनको बड़ा वार्म welcome मिला है, लेकिन पाकिस्तान की तरफ कोई कंट्री का किसी किस्म का लीडर नहीं देखा।
नहीं, आएंगे क्यों? वो उनकी आना चाहिए भी नहीं उनको। उसकी वजह ये है आरजू के जो भी आपके आता है आप पैसे मांग लेते हैं उनसे।
इंडियन लीडरशिप दुनिया में जहां जहां जाती है उसको वो क्लेम करती है कि देखिए जी इंडिया जो है उसने वर्ल्ड वार टू में आपका सपोर्ट दिया और इंडियंस का खून शामिल है आपकी आज़ादी में। फॉर एग्जांपल इस वक्त भारत के वज़ीर आज़म पोलैंड में आए तो वहाँ पे ये बताया जा रहा है कि जो पोलिश कुछ पाँच छः हज़ार लोग थे उस वक्त भागे और वो इंडिया आ गए जमनागर में।
तो उन्होंने कहा कि देखें जी बात यह कि हमारा जो टारगेट है अगले दो साल में वो एक हजार अरब डॉलर की एक्सपोर्ट पे जाना है। हमारा टारगेट पाकिस्तान से मैच नहीं है, मुकाबला नहीं है और हमारा आपका मुकाबला भी कोई नहीं है। आप डेढ़ अरब के लिए आईएमएफ के पीछे भाग।
दुनिया में नौ सुपर पावरें जंग लड़ रही हैं और एक पावर ऐसी है कि जो जंग नहीं लड़ रही, सबके साथ अपने तल्लुकात बेहतर कर रही है।
भारत के बारे में बात ये कही जा रही है कि Bharat is walking on a tight diplomatic rope के ऊपर चल रहा है और जिसमें ये आप कह सकते हैं कि Narendra Modi साहब जो हैं he is one of the rare international leaders जो यूक्रेन भी जा सकते हैं और रशिया भी जा सकते हैं। ठीक है जी, ये बड़ी बात है। अमूमन ये मुमकिन नहीं होता कि दोनों तरफ आप जा सकते हैं, लेकिन समहाउ जिसे कह रहे हैं ना कि वो जा रहे हैं और ये चीज़ सारी बात है एक एक आपको एक्सेस देती है। ठीक है, इंडियन डिप्लोमेसी ये कहती है कि we do not work in either or, मतलब ये नहीं है कि हम इससे ताल्लुक और इससे ताल्लुक है, नहीं हम ऐसे नहीं करते, we go with all. ठीक है जी, सो एक चीज़ तो है कि यूक्रेनियन लीडर भी फ़ोन करते रहे Narendra Modi को और रशियन लीडर से भी बात होती रही है। आ, ये चीज़ें जो है they are there, but obviously क्या इसकी सिग्निफिकेंस है, क्या हो सकता है। अभी जब टॉक्स हो रही हैं ज़ेलेंस्की साहब की और Modi साहब की, फाइनल कम्युनिके से पता चलेगा कि क्या होने वाला है। आ, लेकिन जितने भी वेस्टर्न कैपिटल्स हैं वो बड़े खुश हैं इस हवाले से कि जी Modi साहब यूक्रेन पहुंचे हुए हैं और ज़ेलेंस्की और बाकी लोग बड़े डिसअपॉइंटेड थे जब Narendra Modi पहुंचे रशिया और उन्होंने कहा जी कि ब्लडी क्रिमिनल से मुलाकात कर रहे हैं Narendra Modi. ये वर्ड बोले गए थे कि दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी का लीडर वर्ल्ड की दुनिया की सबसे ब्लडी जो क्रिमिनल है उससे जफ्फी लगा रहा है। ये ज़ेलेंस्की के वर्ड है, ठीक है जी। अच्छा, वैसे अगर इसको थोड़ा डाइसेक्ट किया जाए कि ज़ेलेंस्की का ये कहना कि वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, ठीक है, मिल रही है, जो वर्ल्ड लार्जेस्ट डेमोक्रेसी का जो लीडर है वो हग कर रहा है, दुनिया के सबसे बड़े ब्लडी क्रिमिनल से हग कर रहा है, and there was no response from India. ये कोई आसान बात नहीं थी, ठीक है। वो ज़ेलेंस्की जिसको पूरे के पूरे वेस्ट की सपोर्ट हासिल हो, ठीक है जी। सो इंडिया ये समझता है कि कोई बात नहीं है, this is not a moment to respond to Zelensky. Zelensky को रिस्पॉन्ड करने का ये मोमेंट नहीं है। अगर हमने ज़ेलेंस्की को रिस्पॉन्ड कर दिया तो ज़ेलेंस्की का कद काठ थोड़ा और बड़ा हो जाएगा। सो इंडिया ने उस वक्त रिस्पॉन्स नहीं किया, लेकिन ये बात तो माननी पड़ेगी, तो इसे टाइट डिप्लोमेटिक रोप, इंडिया पूरी कोशिश करेगा अपने ताल्लुकात को बैलेंस करने की। अम, और ये जो इंडिया की मशहूर नॉन अलाइनमेंट अप्रोच है जियो पॉलिटिक्स में, अभी तक तो इंडिया को इसने बहुत फ़ायदे दिए हैं। मैं I wish कि पाकिस्तान नॉन अलाइंड रहता तो आज हम भी ना लड़ रहे होते, ना झगड़ रहे होते, ना कुछ कर रहे होते। मैं एक इंडिया की इस बात को लिंक करूंगा एक अमेरिकन पॉलिटिक्स के साथ भी, और एक इंडिविजुअल को भी फिट आती है। वो कैसे कि जब भी आप ज़िंदगी में एक नई मंजिल स्टार्ट करते हैं, इंडिया और पाकिस्तान ने 1947 में अपनी नई मंजिलों का आगाज़ किया। पाकिस्तान शुरू में ही जंगों में पड़ गया, 48, 65, 71, cold war, Afghanistan war, Kargil war, war and terror, मतलब जंगें ही तो हैं। अब तो पाकिस्तान में कई लोग तंज करते हैं पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर कि एक जंग का सवाल है बाबा, एक जंग, मतलब ये कि अगर एक जंग करेंगे तो पाकिस्तान के हालात दोबारा बेहतर हो जाएंगे, कोई ऐसा मसला नहीं है, लेकिन उसमें जानी माली नुकसान और सारा कुछ होता है। लेकिन इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने किसी जंग का हिस्सा नहीं बना, नॉन अलाइंड अप्रोच रही, अपने आप को उसने मशहूर कर, the word non aligned alignment जो है that is tagged with India, India के साथ टैग हो गया हुआ। लोग कहते हैं हाँ जी वो टैग, वो they are they are like this. So ये जो चीज़ है कि आज जो जुमे को वो पहुंच रहे हैं, ठीक है, वो कह रहे हैं कि जी हम तो नॉन अलाइंड। और मैं एक बात बताऊं, मैं आपको पहले बता सकता हूं कि Narendra Modi का क्या मैसेज होगा। Narendra Modi ये बात करेगा कि देखो हम नॉन अलाइनमेंट के बिलीवर हैं, हम अमन जंग के ख़िलाफ़ हैं, रशिया के बारे में भी कोई बात नहीं करेंगे, ठीक है। और हाँ, जो लोग मारे गए हैं उनके हक़ में वो बात करेंगे कि जो गैर गैर ज़रूरी ब्लड शेड है ये नहीं होना चाहिए।
ठीक है जी। अ, अब ये जो चीज़ है इसको देखते हैं अ, लेकिन अ, असल में मसला ये था कि जितने भी वेस्टर्न ममालिक हैं ना, वो समझते हैं कि now India owes us back, ये है वो माइंडसेट। अमेरिकन्स और बहुत सारे पर्टिकुलरली अमेरिकन माइंडसेट ये है कि the India owes us back, India हमें ओ करता है जो हम उसको दे रहे हैं स्टेटस, जो हमने इंडिया का स्टेटस उठा दिया है, India should pay us back and that paying us back is listening us to our global strategic ambitions को सुने कि हम क्या कहते हैं। चाइना पे तुम नहीं कर रहे हैं, वो तुम्हारा डायरेक्ट मसला है, ठीक है, लेकिन ऑन यूक्रेन जो है वो uh, या बाकी जो रशिया पे हमारी बात सुनी जाए। अब फॉर एग्जांपल रिसेंटली आपको याद होगा कि चाइना ने इंडियन और बहुत सारे जो बाकी ममालिक के बॉर्डर पे कोई विलेजेस बनाए हैं, लेकिन इंडियंस खामोश थे। अमेरिकन्स ने थ्रू प्राइवेट सेक्टर खबरें निकलवा के जो ज्योग्राफिक जो पिक्चर्स थी, मैप्स दोनों साइड के निकलवा के न्यूयॉर्क टाइम्स से स्टोरी छपवाई एंड दैट वाज बेसिकली उन्होंने इंडिया के अंदर डिबेट शुरू करवा दी। देखें न्यूयॉर्क टाइम्स जो है वो क्यों करके प्लैनेट लैब्स ऑस्ट्रेलिया या किसी और अदारे से, ठीक है, तस्वीरें लेगा, उसको क्या मिल रहा है इससे? ठीक है न्यूयॉर्क टाइम्स बड़ी अखबार है, उसके पास ज़्यादा फंड्स हैं, मैं ये नहीं कहता, लेकिन नॉर्मली आप ऐसे करते हैं कि आप ऐसी चीज़ें बाहर लेके आते हैं जिससे आपको ये ख़दशा होता है या आप फील ये करते हैं कि इससे डिबेट ट्रिगर हो सकती है किसी मुल्क के अंदर। ये तो बेसिकली Narendra Modi ने अपने अगले पाँच साल गुजारने हैं, तो पाँच साल गुजारने के लिए ये यूक्रेन का ट्रिप ज़रूरी था रशिया ट्रिप के बाद। देखिए Narendra Modi ने इस्लामाबाद लाहौर में दो घंटे गुजार के पंद्रह साल गुजार दिए हैं। ठीक है, पाकिस्तान से ताल्लुकात ठीक नहीं किए उन्होंने।